नमस्कार साथियों, आज बहुत लंबे समय बाद फिर से हम अपने इस चैनल पर आए हैं। काफ़ी दो ढाई महीने से मैंने वीडियो कोई बनाया नहीं है, तो मैंने सोचा कि आज एक वीडियो बनाया जाए। जानते हैं कि 26 जनवरी एक भारतीय इतिहास में या आधुनिक भारत के इतिहास में एक बहुत ही खास दिन रहा है। जैसे अगर मुझसे अगर पूछा जाए तो कि भारतीय इतिहास में वो कौन-कौन से डेट है जो सबसे महत्वपूर्ण है, या अभी वर्तमान में अगर बात किया जाए कि वो कौन से तीन तिथियाँ हैं जिसे एक बहुत बड़े त्यौहार के रूप में मनाना चाहिए, तो वो तीन तिथियाँ हैं। जैसे ऐसे नेशनल फेस्टिवल के रूप में तो तीन दिवस मनाया जाता है। एक तो जैसे ट्वेंटी सिक्स अब जनवरी जो रिपब्लिक डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है छब्बीस जनवरी को, और एक मनाया जाता है, मैं तीनों का नाम लिख देता हूँ। जैसे पहला मनाया जाता है ट्वेंटी सिक्स जनवरी। तीनों का महत्व आज हम ये समझेंगे कि छब्बीस जनवरी क्या है या फिफ्टींथ अगस्त। अब मेरा मानना है कि बहुत से लोग भी इसका मतलब नहीं समझते होंगे कि तीनों में क्या मतलब है। मैं इसको भी लिख देता हूँ, इंग्लिश में लिख देता हूँ जनवरी, कि तीनों आखिर है क्या। फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स जनवरी, फिफ्टींथ अगस्त और एक है ट्वेंटी सिक्स नवंबर। अगर आप किसी से पूछेंगे कि बताइए भाई जो रिपब्लिक डे है इसका अर्थ क्या होता है, क्या होता है इसका मतलब हमें बताइए, तो बहुत से लोग बताएंगे क्योंकि इस दिन हमारे देश का संविधान लागू हुआ था, इसलिए हम लोग इसे, इस दिवन को, इस इस डे को जो 26 जनवरी होता है उसी को हम लोग मनाते हैं गणतंत्र दिवस के रूप में। इसलिए नहीं मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस के मनाने के पीछे एक दूसरा कारण है कि उस दिन हमारे देश का संविधान पूरी तरीके से लागू हुआ था, वो तो ठीक ही है, लेकिन इस कारण से नहीं मनाया जाता है संविधान इसको गणतंत्र दिवस। गणतंत्र दिवस का अर्थ क्या होता है वही हम लोग समझेंगे आज कि होता क्या है। तो देखिए जो ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी है, मैंने इसको क्या, ये मनाया जाता है रिपब्लिक के रूप में। रिपब्लिक का अर्थ होता है गणतंत्र, यानी कि रिपब्लिक मतलब दो शब्दों से मिलकर बना है, related of public. Related of public का मतलब जिस देश का मुखिया जो होता है अगर देश की जनता के द्वारा चुना जाए तो उसे हम लोग बोलते हैं कि वो रिपब्लिक कंट्री है। और देश का मुखिया जो होता है, जैसे हमारा ब्रिटेन अगर देखा जाए, ब्रिटेन को अगर बात की जाए तो ब्रिटेन का जो मुखिया है अभी भी वहाँ का एक किंग ही रहता है। जैसे अभी चार्ल्स तृतीय जो बने हैं वहाँ के नए किंग बने हैं, जो एलिजाबेथ सेकेंड के मृत्यु के बाद जो वहाँ के बने हैं, तो इसका मतलब एक तरीके से कहा जाए तो वहाँ का जो भी हेड है ब्रिटेन का, तो वो कौन है, वही वहाँ का राजा है। वह राजा वाला जो पद होता है वो कैसा होता है, जो हेयरडिटरी होता है। हेयरडिटरी मतलब वंशानुगत प्रणाली के तहत वहाँ का जो राजा बनता है। तो जहाँ का शासन प्रणाली जो होता है, यानी head of state elected by the hereditary, जो हेयरडिटरी होते हैं तो उन्हें हम लोग कहते हैं कि वो एक मोनार्कियल सिस्टम वाला कंट्री है। मोनार्कियल मतलब राजाशाही व्यवस्था वाला देश है। लेकिन जिस देश में जो हेड ऑफ स्टेट होता है वो इलेक्टेड होता है बाय द पीपल्स के द्वारा, यानी जनता के द्वारा होता है, उसे हम लोग बोलते हैं रिपब्लिक। तो हमारा देश 26 जनवरी को रिपब्लिक बना था, यानी हमारे देश के जो प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, वो इस दिन अपना शपथ लिए थे, यानी ओथ को एक्सेप्ट किया था, शपथ ग्रहण किया था, इसलिए हम लोग उसको मनाते हैं गणतंत्र दिवस के रूप में, क्योंकि हमारे संविधान के एक अनुच्छेद है आर्टिकल 52 तो आर्टिकल 52 भी उसी दिन लागू हुआ था ट्वेंटी सिक्स जनवरी को तो उसके तहत था कि भारत में एक राष्ट्रपति का पद होगा और राष्ट्रपति नियुक्त होंगे। नियुक्त मतलब उनका चुनाव होगा, चुनाव होने के बाद फिर वो उस पद को ग्रहण करेंगे, तो इस दिन के लिए वो हुआ था। तीनों को मैं समझा रहा हूँ। फिर एक था फिफ्टीन ऑफ़ अगस्त, इस दिन भारत हमारा जो था वो इंडिपेंडेंस हुआ था। इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस का अर्थ होता है कि किसी दूसरे देश की अधीनता से क्या होना, मुक्त होना। जैसे मान लो कि हम बात करते हैं, जैसे मान लो कि ये है एक देश है जिसका नाम है ब्रिटेन, और ये एक दूसरा देश है जिसका नाम है इंडिया, हमारा भारत यही से था। तो जो ये ब्रिटेन है, ब्रिटेन यहाँ की, यहाँ की जो पॉलिटिकल स्थिति है, मतलब यहाँ की राजनीतिक जो शक्ति है, राजनीतिक मतलब यहाँ का जो गवर्नमेंट है राजनीतिक है, यहाँ का जो आर्थिक पावर है, आर्थिक पावर है, तो और फिर न्यायिक पावर है। तीन शक्तियाँ होती है, राजनीतिक, आर्थिक और न्यायिक। इन तीनों चीज़ों पर अगर कोई दूसरा देश अपना अधिकार स्थापित कर लेता है, यानी बी ने आई के ऊपर, यानी ब्रिटेन ने इंडिया के राजनीतिक, आर्थिक और न्यायिक तीनों चीज़ों पर अपना एकाधिकार स्थापित कर लिया, यहाँ के ये तीनों निर्णय ये लेगा, तो हम कहेंगे कि ये जो देश है ये कॉलोनी कहलाएगा। कॉलोनी मतलब उपनिवेशित देश, तो हम कहेंगे कि ये गुलाम देश है। ये क्या है? गुलाम देश है। तो इंडिया ये गुलाम था, इस गुलामी से इंडिया क्या हुआ था? मुक्त हुआ था। मतलब अब इसका क्या हो गया था, इस पर से नियंत्रण समाप्त हो गया, मतलब इंडिया पर से इस ब्रिटेन का नियंत्रण समाप्त हुआ था इस फिफ्टींथ ऑफ अगस्त को। इसलिए हम लोग क्या बोलते हैं, इंडिपेंडेंस डे। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि जो फिफ्टींथ ऑफ अगस्त था, इस इंडिया को ये कंप्लीटली यानी पूरी तरीके से ब्रिटेन से आज़ाद नहीं हुआ था, पूरी तरीके से नहीं, बल्कि भारत जो इंडिपेंडेंस हुआ था वो किस रूप में हुआ था, एक डोमिनियन स्टेट के रूप में, डोमिनियन स्टेट के रूप में भारत आज़ाद हुआ था। अब डोमिनियन स्टेट क्या होता है वो मैं समझा रहा हूँ। तो भारत आज़ाद होने के लिए तो हुआ था, लेकिन डोमिनियन स्टेट के रूप में हुआ था। ये पूर्ण रूप से जो रिपब्लिकन इंडिपेंडेंस के रूप में भारत आज़ाद हुआ था, रिपब्लिक, रिपब्लिकन जो बना था वो बना था 26 जनवरी को। ये डोमिनियन क्या होता है इसको भी मैं समझा रहा हूँ अभी। और एक है ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर। तो जो मैंने कहा कि 26 जनवरी को लोग मनाते हैं कि हमारे देश का इस दिन संविधान लागू हुआ था, तो जब संविधान लागू हुआ तो उसे संविधान दिवस के रूप में मनाना चाहिए। तो हमारा लेकिन ये जो 26 जनवरी है ये संविधान दिवस के रूप में नहीं मनाया जाता है, ये रिपब्लिक के रूप में मनाया जाता है। हमारे देश में जो संविधान लागू हुआ था वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू हुआ था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारे उन्नीस सौ उनचास हमारे देश का संविधान बनकर तैयार तो हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन इसमें कुल टोटल है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है। लेकिन तीन सौ पंचानवे अनुच्छेदों में से इस 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को 16 आर्टिकल्स, 16 ऐसे आर्टिकल्स थे जो इस दिन लागू हुए थे।
तो इसलिए अगर पूछा जाए कि संविधान दिवस कब मनाया जाता है, कॉन्स्टिट्यूशन डे कब मनाया जाता है, तो वो मनाया जाता है सोलह और छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है, क्योंकि हमारे देश में पहली बार जो संविधान बन के तैयार हो गया था वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही बन के तैयार हो गया था, लेकिन इस दिन लागू नहीं हुआ था। इसके पीछे के कारण है, एक बार पूछा भी है एग्जाम आईएएस में, यानी यूपीएससी के एग्जाम में एक बार पूछा भी है कि हमारे देश का संविधान जो है वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो गया था, लेकिन इस दिन लागू क्यों नहीं हुआ था? तो इसके पीछे के कारण है, ऐतिहासिक कारण था, क्योंकि हमारे देश का अगर देखा जाए तो हमारे देश का जो संविधान सभा जो संविधान का निर्माण करने वाली थी, उनमें सबसे अधिक जो सदस्य थे, मेंबर्स थे, 200 प्लस मेंबर जो थे, 206 के आसपास जो मेंबर थे, वो कांग्रेस के ही लोग थे। और जब कांग्रेस के लोग थे तो कांग्रेस वाले अपने किसी पुराने दिन को, अ, यादगार बनाएंगे ही। तो उनका एक यादगार जो दिवस था, एक यादगार जो दिन था कांग्रेस वालों का, वो था 28 दिसंबर, 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस का दिन था, जब लाहौर अधिवेशन हुआ था। लाहौर अधिवेशन, लाहौर जो था, ये एग्जाम में पूछा कि किस नदी के तट पर हुआ था, तो रावी नदी पड़ता है। आज के समय में, आज के, आज का अगर बात किया जाए तो पाकिस्तान वाला जो पंजाब एरिया है वहाँ पर पड़ता है ये लाहौर। वहाँ पर उन्नीस सौ उनतीस में अट्ठाईस दिसंबर को एक अधिवेशन हुआ था, जिसे कहते हैं लाहौर अधिवेशन। इस अधिवेशन के जो अध्यक्ष थे वो बनाए गए थे जवाहरलाल नेहरू। तो बस मैं पीटी नेहरू लिख रहा हूँ, पंडित जवाहरलाल नेहरू बने थे, इसके अध्यक्ष बने थे। और उस नेहरू साहब ने उस वक्त भारत में पहली बार मांग की थी कि हमें डोमिनियन स्टेट का दर्जा नहीं, बल्कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, कंप्लीट हमें इंडिपेंडेंसी चाहिए। अब मैं यहाँ पर दोनों शब्दों को समझा दे रहा हूँ, डोमिनियन स्टेट क्या है और कंप्लीट इंडिपेंडेंसी क्या है। जैसे देखो, मान लो कि ये ब्रिटेन है, फिर से वही ले लेते हैं, और ये है इंडिया, ये दो देश हैं। अगर ब्रिटेन ने यहाँ कर राजनीतिक, आर्थिक और न्यायिक तीनों पावर लिया है अपने हाथ में, तो हम कहेंगे कि ये क्या है, एक गुलाम देश है। ये क्या है, गुलाम देश है या फिर कॉलोनी है, उपनिवेश। हिंदी में क्या बोलते हैं इसे, उपनिवेश। लेकिन मान लो कि ये तीनों पावर जो है, ये तीनों पावर से हमें आज़ादी मिल गई, मतलब राजनीतिक पावर भी हमें मिल गया, आर्थिक पावर भी मिल गया, न्यायिक पावर भी इंडिया को मिल गया, तीनों पावर मिल गया। लेकिन ये कहा गया कि इस इंडिया का जो प्रमुख हो, यानी हेड ऑफ स्टेट जो होगा, मतलब इसका स्टेट जो होगा, जैसे मान लो कि प्रेसिडेंट यहाँ का जो होगा, प्रेसिडेंट जो होगा यहाँ का प्रेसिडेंट मतलब अध्यक्ष होता है, कि यहाँ का जो प्रेसिडेंट होगा अभी भी वो किसके द्वारा चलेगा, इसी के द्वारा नियुक्त होगा, या फिर अगर कहा जाए तो इस इंडिया का जो प्रमुख होगा ये ब्रिटेन की रानी होगी या यहाँ का राजा होगा। तो हम कहेंगे कि हम आज़ाद तो हैं, लेकिन कौन वाले, कौन सी आज़ादी में मिली है, डोमिनियन इंडिपेंडेंसी मिली है। तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो हमें मिला था वो डोमिनियन इंडिपेंडेंसी मिली थी, ठीक है। तो देखिए, तो हम लोगों को डोमिनियन इंडिपेंडेंसी मिली थी, लेकिन जब हमारे देश का ये, अ, 26 जनवरी 1950 आया था, 26 जनवरी 1950। इस दिव-, इस दिन को हमारे देश का जो इस स्टेट का जो मुखिया है वो इस देश के जनता के द्वारा ही चुना गया। मतलब इस देश की ज-, जो वो संविधान सभा थी, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली था, उस उनका चुनाव जो किया था वो उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सैंतीस में एक जो इलेक्शन हुआ था, जो स्टेट में राज्यों में जो चुनाव हुआ था, उनके जो एम एल एस थे यानी जो विधानसभा के जो सदस्य थे उनको जनता ने चुना था। उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव हुआ था जो राज्यों में, बात करें उसकी उन्नीस सौ सैंतीस में, तो इनके जो सदस्य चुने गए थे उन्हें विधानसभा असेंबली कहा गया था। इन विधानसभा के सदस्यों ने, इन विधानसभा के सदस्यों ने किसको चुना था? इन्होंने चुना था संविधान सभा के सदस्यों को, संविधान सभा के सदस्यों को। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम लोगों ने इन्हें डायरेक्ट चुना था विधानसभा के, इन लोगों ने किसको चुना? संविधान सभा को। इस संविधान सभा ने मिलकर संविधान बनाया था, इसी ने क्या किया था आगे चल के राष्ट्रपति को चुना था। और इस संविधान सभा का जो चुनाव हुआ था 1946 में हुआ था। किसने किया था? इन विधानसभा ने किया था। और इस संविधान सभा ने किसको चुना था? राष्ट्रपति को चुना था। इसलिए हमारे देश की जनता के द्वारा, अगर डायरेक्ट नहीं बल्कि इनडायरेक्टली बात की जाए तो विधानसभा ने संविधान सभा को, संविधान सभा ने राष्ट्रपति को चुना था। तो इसलिए हमारा ये क्या था, रिपब्लिकन इंडिपेंडेंस डे के रूप में घोषित किया गया था। तो कॉलोनी हमारा जो क्या था, कॉलोनी बना। <clears throat> फिर हमने क्या कहा, एक रिपब्लिक किसे कहते हैं, अभी समझा दिया मैंने, रिपब्लिक को भी समझा दिया। तो पहले हम लोग कौन से थे, तो हम सबसे पहले कॉलोनी थे। कॉलोनी से क्या बने, डोमिनियन स्टेट बने, डोमिनियन इंडिपेंडेंस बने, फिर उसके बाद रिपब्लिकन इंडिपेंडेंस बने। इस तरीके से हमारे देश का इतिहास था। ये दिवस अपने आप में बहुत खास है, मतलब भारत के इतिहास में मैंने कहा कि तीन दिवस नेशनल फेस्टिवल के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। एक तो फिफ्टींथ ऑफ अगस्त जो मनाया जाता है किस रूप में, इंडिपेंडेंस डे के रूप में। दो अक्टूबर जो मनाया जाता है नॉन वायोलेंस यानी अहिंसा के दिवस के रूप में, जो महात्मा गांधी का जन्मदिन है। फिर एक जो है मनाया जाता है twenty six of जनवरी रिपब्लिक डे के रूप में। लेकिन अगर मुझे पूछ कहा जाए कि इंडिया में तीन खास कौन से दिन है, तो मैं तीन दिवस के रूप में इनको चुनूँगा। एक तो ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी क्योंकि इस दिन हमारा रिपब्लिक डे था, और एक फिफ्टींथ ऑफ अगस्त क्योंकि इंडिपेंडेंस डे है, और एक ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर जो कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में मनाया जाता है, लेकिन ये नेशनल फेस्टिवल नहीं है आज के समय में। तो तीन, तीन बातें हम लोगों ने पढ़ा, तीन बातों को समझा। आज़ादी, आज़ादी कितने प्रकार की थी, तो हमने कहा कि सबसे पहले हम लोग कॉलोनी थे, कॉलोनी से क्या बने, डोमिनियन बने। डोमिनियन के बाद जो ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी 1950 था, उसके बाद हम लोग क्या बन गए, रिपब्लिकन कंट्री बन गए। तो मतलब हमारा देश आज़ाद हो गया। जैसे अगर बात कीजिए डोमिनियन स्टेट के रूप में आज कौन कौन से देश है डोमिनियन के रूप में, मतलब जहाँ कर यहाँ पर अपना सरकार तो है, मतलब यहाँ पर अपना पूरी कार्यपालिका न्यायपालिका व्यवस्था के नाम खुद का है, लेकिन वहाँ पर जो हेड ऑफ स्टेट है अभी भी वो ब्रिटेन की रानी ही होती है। जैसे न्यूजीलैंड की बात की जाए, न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड आज के दिन में भी यहाँ के जो रानी है, वहाँ के जो मुख मुखिया है न्यूजीलैंड की, वो भी कौन है? ब्रिटेन की रानी। जैसे कनाडा की बात करो, कनाडा, कनाडा जहाँ से हमारे भारत की संघीय व्यवस्था लिया गया है, ये भी यहाँ पर भी देखोगे तो यहाँ का खुद का प्राइम मिनिस्टर है, रियल पावर प्राइम मिनिस्टर के हाथ में, लेकिन उस देश का जो नामी मतलब सबसे बड़ा जो हेड ऑफ स्टेट है, जो देश का प्रमुख है, वो कौन है? ब्रिटेन की रानी है। ऑस्ट्रेलिया की बात कर लो, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया जो भी खुद, ये सब महाविकसित देश है, विकसित नहीं महाविकसित देश है ये लोग, इनके भी प्रमुख जो है भी कौन है? अभी भी ब्रिटेन की रानी है। जैसे आप लोगों ने नॉर्वे, स्वीडन का नाम सुना होगा, नॉर्वे का नाम, Norway, Sweden, Denmark, Denmark, Japan, Japan, ये सब जो देश आप लोग इन देशों को जो नाम सुन रहे हैं, ये सब देश आज भी डोमिनियन है, स्वतंत्र तो हैं अपने, इनका अपना खुद का कार्यपालिका न्यायपालिका व्यवस्था का खुद का है, लेकिन उनके देश का जो सबसे बड़ा व्यक्ति अभी भी जिसे माना जाता है वो कौन माना जाता है? ब्रिटेन की रानी ही मानी जाती है। रिपब्लिकन के रूप में कौन सा है? तो रिपब्लिक के रूप में अपना इंडिया ही, अपना इंडिया ही ले लो, इंडिया ले लो। इनमें कौन ले लो? जैसे रसिया के ले लो, रसिया ले लो, रसिया का जो हेड ऑफ स्टेट है वो उसी जगह का राष्ट्रपति है, इलेक्ट किया जाता है, वंशानुगत प्रणाली नहीं है। मतलब अगर वंशानुगत प्रणाली है तो उसे हम लोग कहते हैं मोनार्कियल सिस्टम या राजशाही व्यवस्था। जहाँ का जो राज प्रमुख है अगर वंशानुगत प्रणाली है तो हम कहेंगे कि वो राजशाही व्यवस्था है। लेकिन अब, अब ये जो जिन जिन देशों को मैं रिपब्लिकन कर रहा हूँ तो वो जनता के द्वारा चुने जा रहे हैं, तो राजशाही व्यवस्था समाप्त है, राजशाही व्यवस्था है नहीं। तो इंडिया हुआ, रसिया हुआ, यूएसए, दुनिया का इस वक्त क्षेत्रफल के हिसाब से अगर बात की जाए तो पहले पर रसिया सबसे बड़ा रिपब्लिकन है, फिर यूएसए है। चाइना भी आता है, चाइना भी क्या है? रिपब्लिकन है। ये सब रिपब्लिकन कंट्री है। पाकिस्तान क्या है? रिपब्लिकन है। चाइना क्या है? रिपब्लिकन है। नेपाल रिपब्लिकन है। जहाँ पर मतलब हेड ऑफ स्टेट जो है अब वो हेरिडिटरी पद नहीं रह गया है, वंशानुगत प्रणाली नहीं रह गई है, उसे हम लोग बोलते हैं रिपब्लिकन कंट्री बोलते हैं। मोनार्कियल कौन सा देश अभी आज? राजशाही व्यवस्था वाला। राजशाही व्यवस्था भी दो प्रकार का होता है, एक राजशाही के अंदर भी डेमोक्रेटिक आते हैं जिसे कहते हैं मोनार्कियल डेमोक्रेटिक कंट्री, जिसमें आता है ब्रिटेन आ जाता है। इसमें थोड़ा सा मैंने गलत बता दिया है एक चीज़ यहाँ पर, ये जो मैंने कहा कि नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड है, ये नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड ये डोमिनियन नहीं है, ये बल्कि मोनार्कियल डेमोक्रेटिक है, राजशाही लोकतंत्र में आते हैं, राजशाही लोकतंत्र में आते हैं। राजशाही लोकतंत्र मतलब जहाँ पे राजा भी है प्लस वहाँ पर रियल पावर जिसके हाथ में होती है कार्यपालिका वो भी है, मतलब प्राइम मिनिस्टर भी है। तो इसमें आते हैं नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क, जापान, और राजशाही लोकतंत्र के अंतर्गत है। डोमिनियन के अंदर न्यूजीलैंड है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, ये सब आते हैं तुम्हारे डोमिनियन स्टेट के अंतर्गत। तो बस इतना ही है, इसमें कुछ बातें जो अगर न समझ में आई हो तो कमेंट कीजिएगा, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा, इसमें जो जो बात न समझ में आई होगी। तो चलिए, बहुत बहुत दिनों बाद आज आपसे मुलाकात भी हुई, और जुड़ने के लिए आप, आपको हमसे बहुत बहुत धन्यवाद। बाय।